Hello student, welcome in my channel JNP special. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल में। तो चलिए चलते हैं आज के इस सेशन में करंट अफेयर 12 जून। जैसा कि आप सभी लोग बता रहा हूँ कि ये करंट अफेयर जो सेशन है नया चल रहा है और इसमें जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले प्रत्येक current अफेयर आपको आसानी से प्राप्त हो सके। और और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप चाहें तो चैनल पर विजिट करके आप देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आपको हिंदी से लेके सोशल से लेके साइंस से लेके मैथ से लेके इंग्लिश से लेके और जितनी भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं आपको मिलेंगी। तो आप चाहें तो चैनल विजिट कर सकते हैं, वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, आपको प्रतिदिन कुछ न कुछ नए वीडियो जो अच्छे क्वालिटी के, जो अच्छे बुक से रहेंगे वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और कोई फर्जी या कोई लोकल बुक से आपको नहीं मिलेंगे। तो चलिए चलते हैं आज के 12 जून 2020 के कुछ नए क्वेश्चन, नए current affairs, देश दुनिया की नई ताज़ा खबरों के बारे में जानते हैं। पहला है, विश्व बैंक ने पश्चिम बंगाल सरकार को राज्य में कोविड स्थित और विकासात्मक कार्यों से निपटने के लिए जितने करोड़ रुपए का ऋण दिया हुआ है 1950 करोड़ रुपए का। मतलब बंगाल सरकार को राज्य में विश्व बैंक ने दिया, ठीक है, 1950 करोड़ का। अगला है, हाल ही में जिस देश ने कोरोना संक्रमित लोगों के इलाज के लिए प्लाज्मा की ऑनलाइन उपलब्धता शुरू की वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश ऐसा देश है जो प्लाज्मा की ऑनलाइन उपलब्धता शुरू किया। नेक्स्ट आपका है, मर्जर या मर्सर के 2020 कास्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर जो है वह है मुंबई। नेक्स्ट आपका है, जिस देश के मानव रहित सबमर्सिबल ने हाल ही में महासागर के नीचे विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान बनाया है वो है चाइना यानी चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वह राज्य सरकार जिसने प्रवासी श्रमिकों के लिए रोजगार खोजने हेतु रोजगार सेतु पोर्टल लॉन्च किया है वो है मध्य प्रदेश यानी एमपी। नेक्स्ट आपका है, रेटिंग एजेंसी फिच के मुताबिक वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी ग्रोथ जितनी रहने का अनुमान लगाया है वह है 9.5 प्रतिशत। ये तो बहुत ही अमेजिंग है जो 9.5 ग्रोथ रेट है। देखा देख, देखना पड़ेगा आगे कुछ क्या होता है। वैसे बहुत बढ़िया ग्रोथ रेट है, ऐसा हो तो बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट आपका है, गुजरात के गिर के जंगल जंगलों में पाए जाने वाले एशियाई शेरों की संख्या 2015 के मुकाबले बढ़कर जितनी हो गई वह है छः सौ चौहत्तर।
मुकाबले बढ़कर जितनी होगी मतलब पूरी संख्या कितनी है? छः सौ चौहत्तर क्या है? गुजरात के गिर जंगलों में पाए जाने वाले एशियाई शेर। नेक्स्ट आपका है वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में कक्षा पाँच तक के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लास पर प्रतिबंध लगा दिया है, वो है कर्नाटक। कर्नाटक में भाई आप पाँच तक के बच्चों को आप नहीं पढ़ा सकते ऑनलाइन। ओके, नेक्स्ट आपका है अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ ने जिस भारतीय वेटलिफ्टर पर लगाए गए डोपिंग के आरोपों को वापस ले लिया है, वो है संजीता चानू। नेक्स्ट आपका है केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत पर ड्राप मोर मोर क्रॉप, हर बूंद से ज़्यादा उपज के मद में चालू वित्त वर्ष में राज्यों के लिए जितने करोड़ रुपए का आवंटन किया है वो है चार हज़ार करोड़, यानी फोर थाउजेंड करोड़ रुपए। तो इस तरह से देखा आपने कितने इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको देखने को मिले। तो अगर अभी भी आप मेरे चैनल से जुड़े नहीं हैं तो प्लीज़ जुड़ जाएं, जिससे आने वाले प्रत्येक वीडियो आपको आसानी से मिल सके। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, ये मेरा आपसे विनम्र निवेदन है। Okay, thank you, have a nice day.